हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा छः की वर्कशीट नंबर 35, जो कि 11 नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों गणित। और आज हम पढ़ने वाले हैं संख्याओं के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को। संख्याओं की तुलना करना और उनमें से सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या पहचानना, इसको हम करेंगे एक उदाहरण के द्वारा। यहाँ पे हमें कुछ संख्याएं दे रखी हैं। पहली संख्या है तीन सौ पैंसठ, दूसरी है चार सौ सत्तानवे, तीसरी है सात सौ पचास और चौथी है टू एटी सेवन। इनमें से हमें पहचानना है सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या। तो हम सबसे पहले पहली वाली संख्या देखेंगे, यहाँ तीन सौ है, चार सौ, सात सौ, दो सौ। तो इनमें से बच्चों जो सबसे बड़ी संख्या है वो ये वाली है सात सौ पचास और सबसे छोटी संख्या है टू एटी सेवन, ये वाली, ठीक है। अब नीचे हमें अगले क्वेश्चन में कह रखा है कि यहाँ पे हमें तीन अंक दे रखे हैं और इनसे वो संख्याएं बनानी हैं जो बन सकती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे सबसे छोटी संख्या से। पहले एक लेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे पाँच और फिर लिखेंगे आठ। अगली संख्या में फिर से आगे एक ही लिखेंगे, पर ये पाँच और आठ को चेंज कर देंगे। अब आ जाएगा आठ और पाँच। तो एक से तो दोनों संख्याएं बन गई। अब हम लेंगे पाँच, फिर पाँच एक आठ, फिर दोबारा से पाँच लिखेंगे और एक और आठ को उल्टा कर देंगे, आठ को पहले और एक को बाद में। पाँच से भी दोनों संख्याएं बन जाएंगी। अब हम शुरू करेंगे आठ से, आठ एक पाँच, फिर वापस से आठ लिखेंगे और एक और पाँच को आगे पीछे कर देंगे, पाँच और एक। तो इस तरीके से कुल मिलाकर छः संख्याएं बन जाएंगी। यानी तीन अंक अगर हमें दे रखे हैं तो उससे हम अलग-अलग छः संख्याएं बना सकते हैं, ठीक है। अगली संख्या में हमें कह रखा है कि ये उदाहरण दे रखा है और कहा हुआ है कि इसको आरोही क्रम में लगाइए। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़-, बढ़ते हुए क्रम। पहले छोटी संख्या, फिर उससे थोड़ी बड़ी, फिर थोड़ी बड़ी, फिर सबसे बड़ी, इस तरीके से लिखना है। तो अगर इन चारों संख्याओं में सबसे छोटी संख्या देखें तो वो होती है दो सौ सत्रह। तो यहाँ पे आप लिखेंगे दो सौ सत्रह, सबसे पहले सबसे छोटी संख्या, उसके बाद उससे थोड़ी सी बड़ी संख्या यानी दो सौ सैंतालीस, उसके बाद उससे थोड़ी संख्या तीन सौ बयालीस और उसके बाद सबसे बड़ी संख्या तीन सौ बावन, तीन सौ बानवे। तो इस तरीके से हमने आरोही क्रम में लगाया इन सभी संख्याओं को। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इन्हीं संख्याओं को जो यहाँ दे रखी थी ये फिर से लिखा है और कहा है कि अब इन्हें अवरोही क्रम में लगाओ। अवरोही क्रम का मतलब होता है घटते हुए क्रम, घटते हुए क्रम, इसका नाम ये भी होता है, ठीक है। और आरोही का नाम हो-, होता है बढ़ते हुए क्रम। तो आप नाम याद रखेंगे, आरोही मतलब बढ़ते हुए और अवरोही मतलब घटते हुए, ठीक है। अब घटते हुए क्रम के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या जो कि है तीन सौ बानवे उसको लिखेंगे, फिर उससे थोड़ी छोटी संख्या है तीन सौ बयालीस, फिर थोड़ी और छोटी संख्या है दो सौ सैंतालीस और सबसे छोटी संख्या है दो सौ सत्रह। तो इस तरीके से हमने इन सभी को अवरोही क्रम में लगा दिया। अब नीचे हमें कुछ सवाल दे रखे हैं और इनको हमें हल करना है, ठीक है बच्चों। पहला सवाल है कि हमें यहाँ पे इसमें से सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या छांटनी है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? बड़ी संख्या। तो इनमें से जो सबसे बड़ी संख्या है वो कौन सी है, आप पता लगाइए। तो बच्चों देखो, पहले वाले पार्ट में संख्याएं हैं। पहली संख्या है सात हज़ार पाँच सौ छत्तीस, दूसरी है सात हज़ार तीन सौ सत्तर, तीसरी है सात हज़ार चार सौ बावन और चौथी है सात हज़ार आठ सौ बानवे। तो इनमें से हम देखेंगे सबसे बड़ी संख्या जो है वो है सात हज़ार आठ सौ बानवे, ठीक है, यानी ये वाली संख्या सबसे बड़ी संख्या है। अब अगर हम सबसे छोटी संख्या लिखना चाहें तो वो है ये वाली सात हज़ार तीन सौ सत्तर, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में ये है सबसे बड़ी संख्या और ये वाली है सबसे छोटी संख्या। अब इसके बाद हमें देखना है बी पार्ट। बी पार्ट में जो हमें संख्याएं दे रखी हैं वो है, ये है twenty three thousand seven hundred and eighty seven, दूसरा है छः हज़ार, देखो ये तेईस हज़ार था तो ये है छः हज़ार, छः हज़ार आठ सौ पचानवे, फिर यहाँ पे चौबीस हज़ार है, ठीक है, twenty four thousand six hundred and fifty nine और ये है चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्तर। अब इनमें हमें देखना है सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सबसे बड़ी संख्या। इनमें से सबसे बड़ी संख्या है ये वाली चौबीस हज़ार छः सौ उनसठ, ठीक है। और अगर हम सबसे छोटी संख्या देखें तो सिंपल ये वाली है छः हज़ार आठ सौ पचानवे, ठीक है। तो इस तरीके से पहला प्रश्न हल हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें हमसे कहा है कि बिना अंक को दोहराए दिए गए अंकों का प्रयोग करके तीन अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएं बनाइए। तो हमें क्या करना है, इन्हीं संख्याओं का यूज़ करना है और इन संख्याओं को सिर्फ एक बार यूज़ करना है। तो इन संख्याओं से कौन सी संख्या है जो सबसे बड़ी बनेगी और कौन सी संख्या है जो सबसे छोटी संख्या बनेगी, ठीक है।
तो चलो इसको भी हम हल करते हैं, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या। तो पहले पार्ट में हम करते हैं, पहले पार्ट में सबसे बड़ी संख्या जो बनेगी उसमें सबसे पहले सबसे बड़ा अंक होगा सात पाँच तीन, यानी सात सौ तिरपन। बड़ी संख्या बनाने के लिए हमें सबसे बड़ी संख्या से शुरू करके फिर छोटे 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 करना होता है। और अगर हमें सबसे छोटी संख्या बनानी है तो हमें क्या करना है, पहले छोटी संख्या लेंगे, फिर उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा, यानी तीन सौ सत्तावन। ठीक है, तो ये हो जाएगी पहले वाले पार्ट में सबसे बड़ी संख्या और ये हो जाएगी सबसे छोटी संख्या। अब सेम ऐसे अगर हम बी पार्ट में देखना चाहें तो इसमें भी सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले हमें सबसे बड़ी संख्या को लिखना है जो कि इस केस में है सात, उससे छोटा है छः और उससे भी छोटा है चार। तो इस तरीके से सबसे बड़ी संख्या बनी सात सौ चौंसठ। और अगर हमें छोटी संख्या बनाना है तो छोटे से शुरू करना है, यानी कि चार छः सात। ठीक है, तो 467। तो इस तरीके से पहला प्रश्न और दूसरा प्रश्न दोनों हल कर लिया हमने। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, जिसमें कहा है कि निम्नलिखित संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम, पहले छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी और फिर सबसे बड़ी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो बच्चों, पहले पार्ट में अगर हम इनको अरेंज करते हैं तो इसमें सबसे छोटी संख्या है 671, उससे थोड़ी बड़ी संख्या है आठ सौ सैंतालीस, उससे थोड़ी बड़ी संख्या है 8320 और सबसे बड़ी संख्या है 8754। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट पार्ट। अब हम सॉल्व करेंगे सेकंड यानी बी पार्ट को। बी पार्ट में सबसे छोटी संख्या है 2575, उससे थोड़ी बड़ी संख्या है ये वाली 3650, उससे थोड़ी बड़ी संख्या है 3801 और सबसे बड़ी संख्या ये वाली है 3870। तो इस तरीके से हमने इन सभी संख्याओं को आरोही क्रम यानी कि बढ़ते हुए क्रम में लगा दिया है। अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न, और इसमें हमें कहा हुआ है कि इन संख्याओं को अब हमें अवरोही क्रम में लगाना है। अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में लगाना है। तो <clears throat> इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे बड़ी संख्या को पहले, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी और फिर सबसे छोटी। तो अगर ए पार्ट हम देखें तो इसमें सबसे बड़ी संख्या ये वाली है नौ हज़ार दो सौ चौवन, उससे छोटी संख्या ये वाली है आठ हज़ार नौ सौ इकहत्तर, उससे थोड़ी छोटी संख्या ये है चार हज़ार पाँच सौ बत्तीस और सबसे छोटी संख्या ये है तीन हज़ार छः सौ पिचहत्तर।
अब अगर हम बी पार्ट की बात करें तो इसमें सबसे बड़ी संख्या ये है 8540, उससे छोटी संख्या ये है 7861, उससे भी छोटी संख्या ये वाली है 5896 और सबसे छोटी संख्या ये वाली है यानी कि 750। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.